तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Blogger में Quora से कैसे Traffic लेके आना है, तो इसी का जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप। तो देखते रहना इस वीडियो को एंड तक। अगर वीडियो सही लगे तो कर देना लाइक। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि Quora को आप जो है डेस्कटॉप पे भी यूज कर सकते हो, यानी गूगल क्रोम ब्राउज़र में सर्च करके। बाकी आप जो है Quora का ऐप भी डाउनलोड करके आप उसको यूज कर सकते हो। तो हमारे पास जो है Quora का ऐप है, तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि ये ऐप जो है ओपन हो चुका है। और ओपन होने के बाद यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि देखो एक कन्फ्यूज़न है, बहुत ही सारे लोग जो है सर्च करते रहते हैं यूट्यूब पे कि Quora से जो है ब्लॉगर वेबसाइट में कैसे जो है Traffic लेके आया जाएगा। तो यहाँ पे Traffic कैसे आएगा, तो यहाँ पे चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे Traffic लाने के लिए थोड़ा सा क्या होता है कि दिक्कत होता है। दिक्कत क्या होता है कि यहाँ पे जैसे हम कोई सा भी पोस्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे बाकी Traffic लाना भी आसान है, अगर आप इसमें थोड़ा सा मेहनत करते हो तब जो है Traffic आएगा। यहाँ पे इसको सीखना पड़ेगा पहले, ठीक है। यहाँ पे चलिए, यहाँ पे होता क्या है कि सबसे पहले आपको लॉगिन होना पड़ता है, ठीक है। आप जिस जीमेल आईडी से ब्लॉगर को क्रिएट किए होंगे, वेबसाइट को क्रिएट किए होंगे, उसी जीमेल आईडी से आपको इसके अंदर में लॉगिन हो जाना है। ये जो है बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, इस पे जो है बहुत ही ज़्यादा Traffic आता है, तो ये इसलिए जो है अच्छा है। और यहाँ पे जो है बहुत ही सारे लोग जो है अपना अपना अकाउंट बना रखे हैं। यहाँ पे होता क्या है कि अगर आप कोई सा भी पोस्ट लिखते हो तो उसके अंदर में लिंक जो देते हो तो लिंक आपका काम नहीं करेगा, लेकिन फिर भी जो है ब्लॉगर पे कैसे Traffic लेके आना है उसका जानकारी मैं ज़रूर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले तो आपको लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है कि इस आइकॉन पे क्लिक करना है। आपके जो है लोगो दिखेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ चुका है जो कि मोनेटाइज का ऑप्शन है। आप जो है Quora से क्या कर सकते हो कि अर्निंग भी कर सकते हो, तो ये जो है बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बाकी चलिए यहाँ पे हम करेंगे क्या कि हमने जो है लॉगिन हो गया। लॉगिन होने के बाद मैं अब आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे क्लिक करके आपको अपना प्रोफाइल ओपन करना है इसके अंदर में। तो प्रोफाइल जो है ओपन हो चुका है। अब ओपन होने के बाद मैं आपको बता दूं कि देखो यहाँ पे होता क्या है कि आपके प्रोफाइल पे भी जो है लिंक नहीं दिखेगा, यानी आप जो है अपने वेबसाइट का लिंक आप प्रोफाइल में भी नहीं दे सकते हो। वैसे Instagram के अंदर में होता क्या है कि अगर आप कोई सा भी पोस्ट डालते हो तो होता क्या है कि वहाँ पे लिंक शो नहीं होता है, लेकिन आप Instagram के प्रोफाइल में क्या कर सकते हो कि आप अपनी वेबसाइट का या यूट्यूब चैनल का लिंक दे सकते हो, लेकिन ऐसा ऑप्शन जो है Quora पे है ही नहीं। बाकी अगर आप इसके अंदर में कोई सा भी पोस्ट लिखते हो, यहाँ पे जो है हमने एक पोस्ट पहले लिख के ट्राई कर लिया है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे क्या कि यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पहले से जो पोस्ट डाला है हमने, तो यहाँ पे देख सकते हो कि लिखा हुआ है 0 सब्सक्राइबर से 10K subscriber और नीचे जो है मैं अपने यूट्यूब चैनल का वीडियो दे रखा हूँ। तो यहाँ पे क्या है कि लिंक काम नहीं कर रहा है, ठीक है, ब्लैक ब्लैक दिख रहा है। अगर लिंक काम करता तो ब्लू में दिखता, लेकिन दिख ही नहीं रहा है। ना तो इसके अंदर में पोस्ट में होता क्या है कि लिंक काम करता है और ना तो आप यहाँ पे प्रोफाइल के अंदर में भी लिंक दे सकते हो। तो यहाँ पे ये जो है सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। बाकी चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि फिर भी जो है Quora से Traffic कैसे लेके आना है। अब यहाँ पे होता क्या है कि अगर आपका यूट्यूब चैनल है या आपका वेबसाइट है Blogger में, तो यहाँ पे Traffic कैसे लेके आना है, तो यहाँ से जो है क्वेश्चन आंसर करके आप जो है Traffic लेके आ सकते हो। यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि आपका यूट्यूब चैनल है तो आप यहाँ पे लिख सकते हो। यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्लस के आइकॉन पे, और प्लस के आइकॉन पे क्लिक होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि पोस्ट करने का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पे आप जो है लिख के पोस्ट भी कर सकते हो और यहाँ पे जो है फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लिखा हुआ भी है स्टार्ट your question. तो यहाँ पे जो है क्वेश्चन आंसर ही होता है। तो इसके बारे में जो है हमने पहले भी बताया है एक वीडियो में। बाकी यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि Traffic लाने के लिए क्वेश्चन आंसर कैसे करना है। तो यहाँ पे जैसे आपका यूट्यूब चैनल है, ठीक है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि यूट्यूब चैनल से कितने रुपए तक कमाया जा सकता है, या ब्लॉगर है, वेबसाइट है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि ब्लॉगर से कितने रुपए कमाया जा सकता है। अब यहाँ पे ये भी लिख सकते हो इस तरीके से कि ब्लॉगर में जो है कितने व्यूज पे कितने डॉलर मिलते हैं, ठीक है, इस तरीके का क्वेश्चन आंसर कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हो कि ब्लॉगर वेबसाइट को गूगल एडसेंस के साथ कब कनेक्ट करना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे ये सब लिख सकते हो। यहाँ पे ये भी लिख सकते हो कि ब्लॉगर के अंदर में Traffic लाने के लिए क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे इस तरीके का जो है क्वेश्चन आंसर करके आप अपने ब्लॉगर के अंदर में Traffic लेके आ सकते हो, यूट्यूब चैनल पे व्यूज लेके आ सकते हो। और यहाँ पे होगा क्या कि आपको जो है करना क्या होगा कि कोई सा भी पोस्ट डालते हो तो उसके अंदर में आपको अपने चैनल का नाम देना है, ठीक है, और यहाँ पे जो भी प्रोफाइल क्रिएट करना तो जिस नाम से आपका वेबसाइट होगा उसी नाम से यहाँ पे प्रोफाइल को क्रिएट करना। तो होगा क्या कि आपको जो है गूगल पे भी सर्च करेगा तो आपका वेबसाइट आ सकता है, और यूट्यूब पे भी सर्च करेगा तो होगा क्या कि आपका चैनल आ सकता है। बाकी Facebook, ट्विटर सभी पे लोग सर्च करते हैं। अगर एक जगह पे आपका ज़्यादा Traffic हो जाता है, चाहे आपका Quora पे ही अगर Traffic ज़्यादा होगा तो आपको जो है हर जगह पे लोग सर्च करने लगते हैं। तो इस तरीके से Quora पे होता क्या है कि सवाल जवाब होता है, क्वेश्चन आंसर होता है, और यहाँ से इसी तरीके से आप जो है Traffic लेके आ सकते हो। बाकी यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो है एक ऑप्शन और भी है कि पैसे देके आप अपने वेबसाइट को प्रमोट कर सकते हो, और उससे होगा क्या कि आपके वेबसाइट पे या यूट्यूब चैनल पे Traffic आएगा, ठीक है। यहाँ पे नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पे जो है ऐड दिखता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कि लिखा हुआ है गेट the app.
तो इस तरीके से आपको करना क्या होगा कि अपने वेबसाइट को रन करवाना होगा इसके अंदर में पैसे देके, ठीक है। तो इस पे जो है क्लिक होगा तो आपके वेबसाइट पे लोग पहुंचेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से आप जो है पैसे देके क्या कर सकते हो कि अपने ब्लॉगर के अंदर में Traffic लेके आ सकते हो। लेकिन मैं सबसे अच्छा बताना चाहूँगा कि आपको जो है पैसे वैसे नहीं खर्च करना है। शुरुआत में आपको मेहनत के बलबूते अपने ब्लॉगर के अंदर में Traffic लेके आना है। जो सोशल साइट अच्छा रहेगा उसी सोशल साइट को ज्वाइन करना। तो हमने जो है Quora के बारे में बता दिया, जो भी प्रॉब्लम था और जो भी इसके अंदर में बात था, जो भी जानकारी था वो हमने बता दिया। बाकी ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना लाइक। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना Subscribe. Subscribe करने से ये फ़ायदा होगा कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।